दोस्तों सिंपली अगर आप मुझसे पूछें कि one of the top best personal finance advice क्या होगी, जिस एडवाइस को अमल में लाके आप अपनी जो मनी प्रॉब्लम्स है, जो पैसे की समस्याएं हैं, उसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं, तो दोस्तों मेरे हिसाब से one of the best, one of the सबसे top personal finance advice जो होगी वो यही होगी कि spending less than income. जी हाँ, spending less than income, जिसका मतलब है कि आपको अपनी आमदनी से हमेशा कम खर्च करना है। जी हाँ दोस्तों, ध्यान दीजिए कि ये सिंपल एडवाइस आपकी बहुत सारी जो पैसे की समस्याएं हैं, जो मनी प्रॉब्लम्स है, उसे सॉल्व कर सकती है अगर आप इसे ध्यान से समझते हैं तो। ध्यान दीजिए कि इस Personal Finance advice में ये कहा जा रहा है कि आपको अपनी जो स्पेंडिंग है, जो खर्चे हैं, वो आपको अपनी आमदनी से कम रखने हैं। यहाँ पे ये बिल्कुल भी नहीं कहा जा रहा है कि आपको बहुत ही कंजूसी के साथ बहुत कम पैसे खर्च करने हैं, बहुत ज़्यादा बचत करनी है, ऐसा कुछ भी नहीं कहा जा रहा है। सिंपली आपको यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि चाहे आपकी income कुछ भी हो, जितना भी हो, कम हो ज़्यादा हो, मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि आपके जो खर्चे हैं वो आपकी income से कम होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि अगर आपकी मंथली income है तीस हजार रुपये, थर्टी थाउजेंड रुपीज, तो आपका जो यहाँ पे खर्च होना चाहिए, जो स्पेंडिंग होना चाहिए, वो तीस हजार से कम ही होना चाहिए। और अगर आपकी income है एक लाख रुपए, तो यहाँ पे आपका जो खर्च है वो एक लाख रुपए से कम ही होना चाहिए। आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है कि अपने जो भी आप कमा रहे हैं, चाहे वो आपकी मंथली income हो या ईयरली income हो, उस पैसे को आप पूरा खर्च कर दें और कम पड़े तो आप क्रेडिट कार्ड, पर्सनल लोन या दूसरे बाय टुडे पे लेटर या फिर इस तरह की चीज़ों का जो ईएमआई का जो सहारा है वो लेके अपनी आमदनी से अधिक खर्च कर ले। ये गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। सिंपली अगर आप इस गलती को, इस मिस्टेक को अवॉइड कर देते हैं तो यकीन मानिए कि आपकी जो पैसे की समस्याएं हैं, बहुत सारी समस्याएं इजीली सॉल्व हो सकती है। आप ना तो यहाँ पे डेट ट्रैप में फंसेंगे, ना ही कर्ज के जाल में फंसेंगे और ना ही आपको किसी तरह की बहुत ज़्यादा पैसे की समस्या होगी, क्योंकि आपने अपनी ज़िंदगी में एक रूल अप्लाई कर लिया है कि चाहे आप जो भी हो जाए, आप यहाँ पे अपनी आमदनी से कम ही खर्च करेंगे। दोस्तों इस सिंपल एडवाइस का सबसे बड़ा फायदा तो ये है कि, कि अगर आप इस एडवाइस को, इस रूल को अपने जीवन में अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि आपकी income कितनी है एग्जैक्ट और आप हमेशा खर्चे कितने कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मंथली income अगर आपकी तीस हज़ार रुपये है तो आपको ये हिसाब किताब रखना ही होगा कि आपने तीस हज़ार रुपये जो income हुई उसमें से खर्च कितना किया, उसका टोटल क्या आया, क्या वो टोटल कम था, ज़्यादा था, कम था तो कितना कम था, ज़्यादा था तो कितना ज़्यादा था। ये चीज़ें आप इजीली ट्रैक करना शुरू कर देंगे, क्योंकि ये समझने के लिए कि आप आमदनी से कम खर्च कर रहे हैं, ज़्यादा खर्च कर रहे हैं, आपको हिसाब किताब तो रखना ही होगा। ये सिर्फ और सिर्फ आपका जो डेटा है, आप जो लिखेंगे, हिसाब किताब रखेंगे, वही बता सकता है, वही पेपर बता सकता है कि आपने क्या कम खर्च किया अपनी आमदनी से या ज़्यादा खर्च किया। तो यहाँ पे आपको नो डाउट कि आपको अपना एक हिसाब किताब अपनी आमदनी का और अपने खर्च का रखना ही होगा, और ये बाय डिफ़ॉल्ट आपको करना ही होगा। तो जब आप इस तरह की चीज़ें शुरू कर देते हैं, अपनी आमदनी और अपने खर्च का हिसाब किताब रखना शुरू कर देते हैं, तो आप बहुत सारी फाइनेंशियल मिस्टेक से, बहुत सारी ओवर स्पेंडिंग जो फिजूल खर्ची है उससे ईजिली बच जाते हैं। तो ये है इस सिंपल एडवाइस का सबसे बड़ा फायदा कि आपको money management ऑटोमेटिकली यहाँ पे आप करने लगते हैं। आप यहाँ पे ये जब हिसाब किताब रखते हैं कि आपने इतना कमाया और इसमें से आप ये ये खर्च कर रहे हैं, तो आप वहाँ पे अपनी सेविंग्स को भी ध्यान में रखते हैं, अपनी इन्वेस्टमेंट को भी ध्यान में रखते हैं, आप अपनी बेसिक नीड्स को भी ध्यान में रखते हैं और जो भी वहाँ पे आपकी फ्यूचर की जो गोल्स है उसे भी आप ध्यान में रखते हुए ही आप वहाँ पे प्लान करते हैं, ताकि आप अपनी आमदनी से ज़्यादा खर्च ना करें और अपने आमदनी के अंदर ही अपने जो फाइनेंशियल गोल्स है उसके लिए आप प्लान कर लें। तो ये है इस सिंपल एडवाइस का बहुत बड़ा फायदा, बहुत बड़ा एडवांटेज कि आप ऑटोमेटिकली money management करने लगते हैं, जो कि फाइनेंशियली ग्रो करने के लिए, फाइनेंशियली सक्सेसफुल होने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है money management, जो इस एडवाइस की वजह से ऑटोमेटिकली आप कर पाते हैं। और दोस्तों इसका दूसरा सबसे बड़ा फायदा ये है कि अगर आप इस सिंपल एडवाइस को अपने जीवन में अप्लाई करते हैं तो आपको कभी शायद ही लोन्स की ज़रूरत पड़े, क्योंकि अगर आप अपनी आमदनी से कम खर्चने का जो रूल्स है वो अपने ऊपर लगा लेते हैं कि चाहे जो कुछ भी हो जाए आप कभी भी अपनी आमदनी से अधिक खर्च नहीं करेंगे, तो आप ना तो क्रेडिट कार्ड्स, ना ही पर्सनल लोन, ना ही बाई टुडे पे लेटर या किसी तरह के दूसरे ईजी ईएमआई या कुछ दूसरे ऑफर्स के जाल में फंसते हैं। और आप यहाँ पे अपना एक ध्यान रखते हैं कि कभी भी आप कुछ भी हो जाए, कितना भी बड़ा ऑफर आ जाए, आपको अपनी आमदनी से अधिक खर्च नहीं करने हैं। जब आपके पास एक्चुअल में income होगी तभी आप बाई करेंगे। अगर आपके पास आज income नहीं है तो आप वो बाई नहीं करेंगे। ये जो चीज़ है इस एडवाइस के साथ ऑटोमेटिकली आ जाती है, क्योंकि जो income आपको हुई ही नहीं है या फ्यूचर में होने वाली है उसके बेस पे ही हम कर्ज लेते हैं, उसके बेस पे ही हम ईएमआई लेते हैं, उसके बेस पे ही हम एक्स्ट्रा खर्च करते हैं, क्रेडिट कार्ड को यूज करते हैं। लेकिन इस एडवाइस के अंतर्गत ये बताया जा रहा है कि आपको अपनी आमदनी से कम खर्च करना है। यहाँ पे आज आपने जो कमाया है, इस मंथ जो आपने कमाया है, उसी को ध्यान में रखते हुए आपको खर्च करना है, ना कि फ्यूचर में आप जो कमाएंगे उसे ध्यान में रखते हुए खर्च करना है। तो ये जो एडवाइस है आपको यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग तरह के जो कर्ज है उस वो लेने से बचाती है, ताकि आप किसी कर्ज के जाल में ना फंसे। तो दोस्तों देखा आपने कि इस सिंपल एडवाइस से आप कितनी सारी चीजें, कितनी सारे बड़े बड़े फायदे आपको हो रहे हैं कि आप इजीली money management कर रहे हैं, आप इजीली कर्ज के जाल में फंसने से बच जा रहे हैं, आप इजीली ओवर स्पेंडिंग, फिजूल खर्च से बच जा रहे हैं। और जब आप इस तरह की बड़ी बड़ी चीज़ों से बच जाते हैं तो आपका जो फाइनेंशियल लाइफ है वो ऑटोमेटिकली बहुत बेहतर हो जाता है। तो इसीलिए मैं इस एडवाइस को सबसे टॉप पे रखता हूं कि one of the best personal finance advice यही होगी कि spending less than income, आपको हमेशा अपनी आमदनी से कम खर्च करना है। आप इस एडवाइस के बारे में क्या सोचते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको एडवाइस कितनी अच्छी लगती है। तो अगर आपके वीडियो और लेसन पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।